हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों मैं भी अभी नाइट ड्यूटी करके आया हूं तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि रेलवेग गुरूप डी इस्टाप की सेल्डी कितनी होती है और जब मैंने 2019 में जॉइन किया था तो मेरी सेल यह है यह मेरा नाम हो गया संतोष कुमार और यह मेरी जॉइनिंग डेट 27,219 हो गया और मैं नियार जोन के जंदर डिविजन के बदाई सेक्षन में पोस्टेड हूं तो ग्रूप डी इंपलाई जॉइन करते हैं तो उनका पे ग्रेड अथारा सो होता है तो अथारा सो के स ट्स आब से बेसिक पिए जो होता है वह 18,000 बनता है मेरा बेसिक पिए टारा जार हो गया और उसमें जो डियर ने से लांस था वह करेंद करता कि आपकी सिटी में आपकी पोस्टिंग है अलग-अलग सीटी के लिए अलग-अलग हाउस रेंट एलाउंस है जैसे अठ्थारा सो छती सो फिर चबवान सो यह डिपेंड करेगा का आपकी पोस्टिंग किस टाइक की सीटी में है उसके बाद यह ट्रांस्पोर्ट एलाउंस होता है एक हजार आठ रुप तो रिस्क लाउंस को अगर छोड़ दिया जा तो मेरा जो सेल्री बना था वो 22,968 रुपया बना था और अगर रिस्क लाउंस को भी यड़ किया जा तो मेरा टोटल सेल्री 5600 के सम्थिंग बनता उसमें भी हम लोग का NPS नहीं करता था तो मेरा जो निट पे बना वो 22,969 बनाओ क्योंकि केवल इंप्लाइए इंसरेंस स्कीम में ही 9 रुपया करता था बाकी टोटल एकाउंट में सेल्री आ जाती थी तो यह मेरा अगस्त मन्त की सेल्री है इसके बाद हम यह मेरा अक्टूबर मन्त की सेल्री है और यह बाकी डिटेल तो मैं बता दिया हूँ 3,060 रुपया बना था और यह एक्टूबर मन्त में लगके आया तो इसमें हमको एरियर भी मिला था 1440 रुपया उसके बाद यह हो गया हाउस रेंट अलाउंस यह ट्रांसपोर्ट अलाउंस हो गया और इसमें देखिए मेरा रिस्क अलांस 27 रुपया एड हुआ है तो इसम कराई गया था बाद में लोग की पोस्टिंग हो गई थी और पोस्टिंग होने के बाद अगर आप रेलवे वर्क से 8 किलोमेटर से दूर जाते हैं आपको ट्रेवलिंग एलाउंस पर डे के हिसाफ से मिल दोस्तों यह जो ट्रेवलिंग एलांस मिलता है यह 500 रुपय पर डे रुम में मिलता है अगर आपको चैनल कंटें यह खlor मिलता है यह था अगर आप वहां पर 15 का मिलता है तो ये ट्रेवलिंग एलांस का रूल है हम लोग के जो ट्रेनिंग होई थी वो टीए में इसी कारण से हुई थी देखे ये जनौरी 2020 हमारा टीए लग के आया था जिसमें हमको 13500 रुपया टीए के रूब में मिला था जिस कारण हमारी जो ग्रास सेलरी बनी थी वो 40113 रुपया बनी थी और इसमें भी हमारा अभी नपीस नहीं करता था तो जो मेरा नेट पे भी बना था वो भी 40,083 रुपय बना था ये वल इंसुरेंस इसकी में 30 रुप करते समय तो मुझे तीन इंक्रिमेंट मिल चुका है जो 3% मिलता है पर ये और मुझे पहला इंक्रिमेंट जुलाई 2020 में मिला दूसरा इंक्रिमेंट जुलाई 2021 में मिला और तीसरा इंक्रिमेंट जुलाई 2022 में मिला तो ये इंक्रिमेंट जो मिलता है ये कुछ लोगों को में मिलता है कुछ लोग को जुलाई में मिलता है यह डिपेंड करता है उनके जौइनिंग के उपर और सभी को 3% मिलता है पर यह साल भर में एक इपर मिलता है तो देखिए मेरा तीन लगने के बाद मेरा बेसिक पे जो है वह इंक्रिमेंट जुलाई 2020 लगा था उसने मेरा बेसिक पे वर्तमान में जो डीए वो बढ़के 34% हो गया है तो वर्तमान में मैं गेट कीपर हो गया हूं तो मुझे स्पेसल गेट कीपर का 1000 रुपे मिलता है प्लस इसमें 200 कुछ रुपे मेरा नाइट अलाउंस बनता है तो अगर आप गेट में बन जाते हैं तो आपको आपकी सेलरी जो है 3000 के आसपास बढ़ जाती है हलाकि इस सेलरी स्लिप में मुझे नाइट अलाउंस नहीं मिला है तो कि नाइट अलाउंस पर मन्त नहीं दिया जाता है दो महिने तीन महिने का जब कलिक्ट हो जाता है तो एक ही बार दे दिया जाता है तो इस सेलरी स्लिप में मुझे नाइट अलाउंस नहीं दिया गया है अगर मेरा नाइट इसमें हैड होता है तो सम्थिंग 40,000 के आसपास मेरी सेलरी बनती है और मेरा NPS में 2640 रुपया कटता है तो जो नेट पे मेरा बना हुआ ये 35,514 रुपया तो अगर आप ड्रेस लाउंज को हटा दिया जाए और पर मन्त नाइट लाउंज को जोड़ा जा है तो दोस्तों आई हम लोग बात करते हैं कि जो 2019 के ग्रूप D के स्टुडेंट है अगर उनकी ज्वाइनिंग होते होते हैं जनौरी 2023 पहुंच जाती है उनको स्टार्टिंग में कितनी सेलरी मिलेगी तो उनको बेसिक के रुप में 18,000 रुपय मिलेगा और डिये जिसको ड पर निकालेंगे तो दिये जो होगा नहीक है पूस्तों सेलरी मिलेगा और द्रेश लाँस के रुप में किसे में नहीं मिला था तो इस प्रकाद जो आपकी ग्रास सब्री बनेगी हो 3588 Munुप Yes इसके अलामा अगर आप national holiday के दिन duty करते हैं तो आपको per day के हिसाफ से 384 रुपे मिलेगा और यदि आप 8 km से दूर बाहर duty करने जाते हैं तो आपको traveling allowance भी मिलता है तो इस प्रकात दोस्तो group D की salary काफी अच्छी है दोस्तों मेरा वीडियो बनाने का मेंन मकसद ये था कि salary देखके जो नए group D के student हैं वो motivate हो सके और अपनी तयारी बेहतर तरीके से और जी जान से करें तो चली अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करिएगा तो चैनल को subscribe कर लिजेगा तता अपने दोस्तों को भी share कर दीजेगा चली बाद में मिलते हैं